नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है FARMING GYAN चैनल में। धान की फसल में ghob ki sundi व पत्ता लपेट का हमला काफ़ी देखा जा रहा है। स्टेम बोरर, leaf folder, इनमें से ज़्यादा खतरनाक धान की फसल के लिए कौन-कौन सी हैं, इन पर सही कंट्रोल हम कैसे कर सकते हैं, कौन-कौन सी स्प्रे करना चाहिए, पूरी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में दे रहे हैं। आप लोग वीडियो को पूरा देखें। जो किसान भाई अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके और पास वाली घंटी को प्रेस कर दें। स्टेम बोरर के हमले दो से तीन धान की फसल में देखने को मिलते हैं। ऐसे ही पत्ता लपेट सुंडी के अटैक भी दो से तीन देखने को मिलते हैं। लेकिन कंटेक्ट बेस वाली पेस्टिसाइड हम पत्ता लपेट सुंडी के लिए करते हैं, लेकिन गोभ सुंडी के मुकाबले पत्ता लपेट सुंडी का नुकसान कम होता है फसल में। फसल में जो पत्ता लपेट सुंडी है, कोमल पत्तियों का हरा मटेरियल खाती है खुरच खुरच के, ऐसे ही वो खाकर दूसरी पत्ती पे चली जाती है। कुछ किसान भाई उन पत्तियों पे देखेंगे जो फोल्ड होती हैं पत्ती, उसको ओपन करेंगे तो उसमें से हरा हरा मल निकलता है। ये सुंडी का मल है। कुछ किसान भाई अंडे समझ लेते हैं और बहुत महंगी महंगी स्प्रे करने लगते हैं। तो किसान भाइयों, जो पत्ता लपेट होती है उससे हमारी फसल रिकवर हो जाती है, किसी प्रकार की टेंशन नहीं लेनी होती है। क्योंकि किसान भाइयों, तेज़ हवाएं चलती हैं, तेज़ बारिश भी हो जाए तो पत्ता लपेट सुंडी वो नीचे गिर जाती है और मर जाती है। और किसान भाइयों, अगर आप रस्सा विधि सुबह के टाइम पूरी फसल पे रस्सा चला देते हैं, जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है, फिर भी रोकथाम हो जाती है। अब बात कर लेते हैं जो ghob ki sundi का अटैक बहुत ज़्यादा परसेंट में आपके खेत में दिखाई देता है तभी उपाय करना चाहिए। पाँच परसेंट तक अगर आपकी फसल में ghob ki sundi है तब आप लोगों को कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए किसान भाइयों। शाम के समय देखेंगे खेतों पे कुछ पतंगे तितलियां उड़ती नज़र आएंगी। रात को ये नर और मादा मीटिंग करते हैं और फिर ये फसल पे अंडे दे देते हैं। छः से सात दिनों में उन्हीं अंडों से बच्चे निकल आते हैं और फिर ये तने के निचली हिस्से से छेद करके और तने के अंदर चली जाती हैं, जड़ के पास से तने को काट देती हैं। अगर ये देर में हमला होता है जब बालियां निकल आती हैं, उस स्थिति में ये बालियों के पास से तने को काट देती हैं, जिस कारण हमारी बालियां जो हैं वो सूख जाती हैं। लेकिन किसान भाइयों, फिर उसके बाद में ये प्यूपा बन जाता है। प्यूपा के रूप में फिर ये तितलियां तैयार हो जाती हैं और उड़ जाती हैं। इनका अगर लाइफ सर्किल यानी जीवन चक्र, जैसे पत्ता लपेट सुंडी का चार से पाँच हफ्तों का जीवन चक्र होता है, वहीं ghob ki sundi का भी छः से सात हफ्तों तक अपने सभी अलग-अलग रूप में बदलाव करती है। किसान भाइयों, इसीलिए बोला जाता है कि आपके अगल-बगल मेढ़ों को साफ़ रखना चाहिए, फसल अवशेष हैं उनको अच्छे से ख़त्म करना चाहिए जो फसल अवशेष होते हैं। खेत में अगर अच्छे से पानी को भर भी दिया जाए तब भी आपकी जो स्टेम बोरर है उसके अंडे नीचे होते हैं वो मर जाते हैं। अब इनकी रोकथाम कैसे की जाए किसान भाइयों, आप लोगों को जो स्प्रे करनी है इनको रोकने के लिए एक ही स्प्रे जैसे ghob ki sundi व पत्ता लपेट सुंडी ख़त्म किया जा सकता है। कुछ किसान भाई दुकानदारों के चक्कर में अलग-अलग दवाइयों का दोनों को कंट्रोल करने के लिए स्प्रे करने लगते हैं तो काफ़ी महंगा भी होता है। आप किसी भी सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर करते हैं तो दोनों ही कंट्रोल हो जाती हैं, जैसे पत्ता लपेट और ghob ki sundi. अगर आप कंटेक्ट इंसेक्टिसाइड दवा का स्प्रे करते हैं तो सिर्फ पत्ता लपेट सुंडी ही उसमें कंट्रोल हो पाएगी और ghob ki sundi कंट्रोल नहीं होगी, इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना होगा। कुछ दवाइयों के मैं नाम बता रहा हूँ, जैसे कि आप लोगों को आसानी भी हो जाएगी। फेम जो नाम से दवा आती है बाहर की, ये 20 से 25 एम एल प्रति एकड़ स्प्रे करना चाहिए। कोराजेन जो आती है वो 60 से पैंसठ एम एल प्रति एकड़ स्प्रे करना चाहिए। कार्टप हाइड्रोक्लोराइड 170 ग्राम एक एकड़ की मात्रा है, इसकी स्प्रे भी कर सकते हैं। क्लोरेंट्रानिलीप्रोल जीरो दशमलव चार परसेंट जी की आती है, इसकी जो मात्रा रहेगी 60 एम एल प्रति एकड़। आप इसमें से कोई भी सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड लेके अच्छे से स्प्रे कर देते हैं, डेढ़ सौ लीटर पानी की आवश्यकता लगेगी और कंट्रोल हो जाएगा। सावधानी किसान भाइयों, बहुत ज़्यादा परसेंटेज में अगर स्टेम बोरर और leaf folder का हमला हो जाता है तभी आप लोगों को स्प्रे करनी चाहिए, अन्यथा किसान भाइयों हमारे फसलों में इस समय जो है मित्र कीटों का आगमन हो चुका है। जो मकड़ियां हैं उन्होंने अपने अंडे रख दिए हैं। अगर हम किसी भी इंसेक्टिसाइड का, हार्ड इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते हैं तो हमारे मित्र कीट मर जाते हैं, तो हमारी फसल की रक्षा कौन करेगा, इस बात को ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। किसान भाइयों, ये नौबत ही नहीं आती है अगर हम सही से खेती करते हैं। फसल चक्र अपनाना चाहिए, हरी खाद का प्रयोग करना चाहिए, जो फसल अवशेष होते हैं पहली फसल के उसको अच्छे से कंट्रोल करना चाहिए। जो मेढ़े होती हैं, अगल-बगल होती हैं, उनको साफ़ रखना चाहिए। इस तरीके से अगर हम अपनी खेती करते हैं तो ये हम लोगों को अपने लिए खेतों में इतने इतने हॉर्ड स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं होगी और हमारे मित्र कीट ही हमारी फसलों की रक्षा करेंगे। तो किसान भाइयों, मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी तो किसान हित में लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद।